आज हम आपके लिए बहुत ही वज़िदार से शामी कबाब की रेसिपी लेकर आए है अगर आप में इस तरह से शामी कबाब बना लिए ना तो खाने वाले का हाथ नहीं रुकेगा पेट भर चाहेगा लेकिन मन नहीं भरेगा तो ट्राइ करिए इस तरह से बना ये वीडियो पसंद आजाए तो लाइक कर दिएगा और हाँ चैनल पर अगर नहीं तो भी प्रीस चैनल को ज़रूर सब्स्क्राइब कर लें साथ में प्रेस को नहीं भूलना गया लाइक कर ले तेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो फिर चलिए फटा-फट से इसको बनाना प्रेशर कुकर में डाल देंगे और साथ में यहां एक चीज का ख्याल रखना है अगर आपको बहुत बढ़िया टेस्ट चाहिए जैसे कि मैं बता रही हूं आपको तो उसके लिए नहीं बहुत सारी डाल नी डाल दिए नहीं आपको सिर तीर मुठी भर की चैने की डाल दि अटिषल देखाने की एक झाहीं विले एक तर जो प्रेशर कुकर में और आदा गलास आदा टे एक अटीन विसल देखाने कि पानित ओनिडियो कने की रिए नहीं बेए जो पानी रे आपको बेखेना आउस नहीं भी बर में से झीलें सारी जीजिसे अट छिए अटी इस से क्योंकि इससे जो फ्लेवर आना था वो आ गया है हमसे साथ में लहीं पीसेंगे तो तेज पत्ता निकाल लेना है हल्दी पाउडर टूरर डालकर इसको अच्छी से मिक्स करेंगे और पानी पूरी तर से खुश्क कर देंगे और जब पानी बिल्गल खुश्क हो जाएगा ना तक कीमे को अलग एक प्लेव में निकालकर ठंडा कर लेना है और बाद में इसको पीस नहीं अच्छा कॉमेंड में ज़रूर बताईगा जिस तरह से में शामी कवाब बना रही हो क्या आपकी अब इस तरह से बंदे और आप जो भी मसाले हमें मिलाना है तो सबसे पहले हमने यहां पर लिया ए बारीक टाहरा धनिया चार बाच खरी मिर्च इसे भी बारीक कट लिया था एक चूटी प्यास बी घंड़ अधि चुटी चमज धनिया पाउडर जब आधि चुटी चमज घरम अगर आपको लगते बाद और तीखा करना है तो आप यहां पर लाल मिर्च पाउडर भी एट कर सकते हो और कश्मीरी मिर्च पाउडर अगर आपके पास है तो इससे कलर बहुत अच्छा हैगा थोड़ा सा भूपी एट कर लिएगा सब को अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने से करीब 10-15 मिर्ट के लि बहुत मज़िदार से कवाब लगते हैं तो कवाब बनकर तयार हो गए बहुत ही मज़िदार जितने देखने में अच्छे लगए उतने ही खाने में भी हुआ टीस्टी हो दे है तो प्लीज ट्राइब करिए पसंद आजए वीडियो तो लाइक और कॉमेंट करें के ज़रू चैनल पर अगर नहीं तो भी प्लीज चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करने साथ में प्रेस करना नहीं भूलना व्या लाइक ने टीस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए मिलते हैं जल्दी को नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए जैक खियर और बाई